आज हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं कि कन्या राशि वाले लोग के लिए कैसा रहने वाला है शनिदेव का गोचर। वैसे देव शनिदेव वक्री होने वाले हैं, उनका प्रभाव कैसा रहेगा वक्री होने का, ये चीज़ आज हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं वक्री ग्रह का मतलब क्या है, थोड़ा सा आपको समझने में भी आसानी होगा हम क्यों ऐसा बोल रहे हैं। देखिए ये पृथ्वी ग्रह है, सारा वीडियो में हम एक ही बात बोल रहे हैं, सारा वीडियो का शुरुआत में ही कर रहे हैं। पृथ्वी ग्रह, जब भी कोई ग्रह, पृथ्वी यहाँ पे है और शनि ग्रह यहाँ पे है, तो शनि ग्रह जो है अभी पृथ्वी से कुछ हद तक दूरी पे है, यानी कि निश्चित प्रभाव होगा। और अब मान ले रहे हैं कि शनि जब पृथ्वी के, जब ये ग्रह जो है वक्री है, यानी कि पृथ्वी से अब आराम से अगर आप थोड़ा सा भी एस्ट्रोनॉमी का नॉलेज रखते हैं, एस्ट्रोनॉमी एस्ट्रोलॉजी नहीं, एस्ट्रोनॉमी कहते हैं कि मतलब जब आप ग्रह का कैलकुलेशन आप कर ले, कौन सा ग्रह कहाँ पे होगा, किस क्षण कब दिखाई देगा कब नहीं देगा, तब देख भी पाइएगा इस ग्रह को अपना नेत्र से ही। और इस टाइम पीरियड पे पृथ्वी से शनि ग्रह बहुत करीब हो जाएगा, तो इसके कारण इस टाइम पीरियड पे एक निश्चित ही प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ेगा। अब प्रभाव ज़्यादा पड़ेगा तो इस समय कह सकते हैं कि ब्रह्मांड में शनि भगवान अभी बल में चल रहे हैं, यानी कि स्ट्रेंथ होगा पूरा। एक स्ट्रेंथ किस टाइप का स्ट्रेंथ होगा, स्ट्रेंथ भी छह प्रकार का होता है, षड बल, भाव बल, ऋतु बल। इस स्ट्रेंथ को बोला जाएगा चेष्टा बल। अब बल हमेशा अच्छा नहीं होता है, अगर बल आपके पक्ष में हो तो आपके लिए बहुत अच्छा, और दुश्मन आपका दुश्मन के पक्ष में हो तो बहुत खराब, क्योंकि दुश्मन से पार पाना उतना मुश्किल है और आपके पक्ष में है तो आप बलवान। अब देख ले रहे हैं आपके लिए प्रभाव कैसा होने वाला है। यहाँ पे शनिदेव आपके पंचमेश होकर छठा घर में गोचर करने वाला है। जितना भी लोग स्टूडेंट्स हैं, जो भी लोग कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं, जितना भी स्टूडेंट्स कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं, उन लोग के लिए टाइम पीरियड बहुत अच्छा होने वाला है। जितना भी लोग जॉब में हैं उन लोग के लिए भी टाइम पीरियड बहुत अच्छा होने वाला है। लेकिन जॉब में यहाँ क्योंकि षष्ठेश होके इस टाइम पीरियड पे हो सकता है कि अननेसेसरी पेट का डिजीज आपको देखने को मिल सकता है, मतलब क्योंकि एक्चुअली पंचमेश पंचम भाव का मालिक होकर छठा घर में जाना, तो एक्चुअली कह सकते हैं कि स्टोमक रिलेटेड या पेट का डिजीज आप लोग को देखने को मिल सकता है। यहाँ से एक्चुअली शनिदेव का नीच दृष्टि जा रहा है अष्टम भाव पे। अष्टम भाव पे नीच दृष्टि जाने के कारण हो सकता है कि अभी आपको डिजीज से कष्ट, यानी कि छठा घर आठवां घर को बोला गया है कष्ट का, और छठा घर को बोला गया है बीमारी का, यानी कि कह सकते हैं कि डिजीज के कारण एक्सपेंस करना पड़ रहा होगा। बारहवां घर शनिदेव का दृष्टि छठा घर के कारण बारहवां घर पे है, यानी कह सकते हैं कि डिजीज के कारण एक्सपेंस करना पड़ रहा होगा। इस तरह का चीज आपको देखने को मिल सकता है, या किसी तरह का ट्रेजेडी या इस तरह का कष्ट टाइप का चीज आपको फील करने को मिल रहा होगा। केवल खराब कुछ हद तक खराब प्रभाव भी है कि डिजीज के कारण कष्ट हो गया या इस तरह का कष्ट हो गया, स्लीप साइकिल मैनेज ना हो पाना, ऊपर से शनिदेव अभी वक्री हो रहे हैं। ये तो अभी तक चल रहा था, जितना चीज़ अभी हम बोले ये अभी तक चल रहा था, अभी तक चला नहीं है। अब मान लीजिए कि जितना चीज़ अभी हम बोल रहे हैं शनिदेव का प्रभाव यहाँ बहुत बढ़ गया, यानी शनिदेव को बल दे दिया गया, तभी बल आपके लिए अच्छा नहीं हो, क्योंकि जितना भी लोग कॉम्पिटिशन में है जनरली वो लोग शत्रु, कोर्ट केस हो गया, कंपटीशन हो गया, लड़ाई झगड़ा हो गया। इस टाइम पीरियड पे ऐसा है कि इंसान अपना दुश्मन को कुचल के रख देगा। मतलब अपना अगर आपका कोई दुश्मन होगा इस टाइम पीरियड में कोर्ट केस हो गया, या मतलब समझ जाइए कि अगर आप कोई स्टूडेंट है, कंपटीशन में भी वही होता है कि इंसान दूसरे को पछाड़ के आगे निकलना होता है। इस टाइम पीरियड पे कहीं आप कोई जॉब वगैरह दे रहे हैं तो इस टाइम जॉब कर रहे हैं तो इस टाइम पीरियड पे कह सकते हैं कि इंसान अपना दुश्मन को कुचल के रख देगा। लेकिन यहाँ से प्रॉब्लम क्या होने वाला है वो देख लेना। एक तो सबसे पहले बीमारी से कष्ट, और ये जो इतना जो आप मेहनत कर रहे हैं, मतलब जो भी जॉब रिलेटेड या इस रिलेटेड जो भी अगर आप काम कर रहे हैं, कंपटीशन का तैयारी या यही कर रहे हैं, तो उसके कारण आपका कुछ ना कुछ तो हेल्थ पे तो इम्पैक्ट पड़ेगा ना। हर सिक्का का दो पहलू ऐसा था, वही बस आपका हेल्थ पे भी हो सकता है कि डिजीज को लेके यहाँ एक्सपेंस बढ़ जाए, कि बारहवां घर व्यय भाव पे, खर्च भाव घर पे दृष्टि पड़ रहा है। जो आपका सिबलिंग्स है, अगर नहीं है तो बात अलग है, सिबलिंग से जबरदस्ती वाद विवाद हो सकता है, या मतलब कह सकते हैं कि फाइट्स हो सकता है। फाइट कहने का मतलब है आर्ग्यूमेंट हो गया, ऐसा थोड़ी है कि मतलब फाइट का मतलब आर्ग्यूमेंट देखने को मिल सकता है। यहाँ पे छठा घर का शनि जब भी अच्छा होगा तो सबसे पहले कह सकते हैं कि इस टाइम पीरियड पे आपको नौकर का सुख खूब देगा। इस टाइम पीरियड पे हो सकता है कि अगर सर्वेंट्स हो गया, अगर आप कहीं काम कर रहे हैं, कहीं जॉब वगैरह में है, तो इस टाइप पे जॉब वगैरह का काम में आपको हो सकता है कि सर्वेंट्स हो गया या इस टाइप का लोग का सुख बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। क्योंकि छठा घर में शनि जब भी रहेगा तो मतलब सर्वेंट्स का सुख बहुत ज़्यादा देता है। जब से शनिदेव वैसे भी कुंभ राशि वाला या कन्या राशि वाला लोग का गोचर में गए हैं तो कह सकते हैं कि नौकर वगैरह से सुख मतलब उन लोग को देखने को मिल रहा होगा जब से शनिदेव यहाँ पे गए हैं, क्योंकि पंचमेश के छठा घर में। हाँ, एक चीज़ और बोलना भूल गया, आपका जो प्रथम संतान है, जो आपका फर्स्ट चाइल्ड है, वो हो सकता है डिजीज्ड रहे। ये अच्छा न्यूज़ नहीं है, हम जान रहे हैं। बोलने में एक्चुअली हम लोग को भी अच्छा चीज़ बोलने में हम लोग को भी अच्छा लगता है और ख़राब चीज़ बोलने में अच्छा लगता है, लेकिन क्या करें, जो चीज़ है सो है। इस टाइम पीरियड पे हो सकता है कि पंचमेश का छठा घर में जाना, यानी कह सकते हैं कि आपका प्रथम संतान इस टाइम पीरियड पे डिजीज रहेगा ही रहेगा, क्योंकि पंचम भाव यानी प्रथम संतान का मालिक छठा घर में रोग रिपु ऋण के घर में गया है, तो कह सकते हैं कि डिजीज रहेगा ही रहेगा। प्रथम संतान से अगर नहीं है तो फर्स्ट चाइल्ड से आपको जबरदस्ती वाद विवाद हो सकता है, यानी कि फाइट्स हो गया या आर्ग्यूमेंट हो गया, इस तरह का चीज़ आपको देखने को मिल सकता है। बाकी शनिदेव का गोचर आप लोग के लिए यहीं, जितना भी लोग कन्या राशि का है उन लोग के लिए इतना ही होने वाला है। यहाँ तक आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।